दो साल पहले पागवड़ा चेत्र में साइक्ल मिस्त्रे के घर डाका डालने वाले घिरों के सरगना दिलनेशी को एस्टीएफ ने पागवड़ा से गिरफतार कर लिया और ओपी ने डगेती के दुरान अंगुटी निकालने के लिए एक इवक की उंगले काट जिती एस्पिसिटी अमित कुमार आनन ने बताया कि गुरुबार रात एस्टीएफ बरेली के परवारी निरिक्षित अजेपाल सिंग के टीम मुरदबाद आयत की रात के देड़ बजे टीम ने पागवड़ा पुलिक से सहयोग से टीम यू बागड़पूर कट के पास से दिलमेशी ओफ नदीन उर्फ नाइन बिट्टू और उसके पिता गयूर उर्फ बिट्टन को जिरफतार किया दोनों के पास से एक इक तमंचा बरामत किया गया है दोनों खाना बदोस जीवन जीते हैं इस वक्त में मेना ठेड़ खाना चेथ के गाउं तेहरपूर में डेरे डाले थे एस्टी सिटी ने बताया कि जिरफतार पुलिस के मुताबिक आरोपि दिननशी पर मुरादबाद में 25,000 और हरीदुआर में 5,000 का इनाम गोशी थे दोनों आरोपि को कोड में पेश कर जेल भेज दिया गया है एस्टी एफ वा थानक पाकबाड़ा के सहयोग से एक 25,000 का इनामी बदमाश दिननशी गुर्फ नदीम निवासी मैनट हेर को गिरफतार किया गया है इस पर उत्तरा खंड से भी 5,000 का इनाम गोशिक है इसकी उपर पूरो में मुरादाबाद में उत्तरा खंड में लूट डकैती के मुकद्मे पंजेगरत है यह व्यक्ती 2018 में पापबाड़ में एक डकैती की घटना में वांची चल रहा था जिस घटना में पहले ही चार मुल्जीमों को जेल बिजा जा चुका है देर रात यह उन्हों एक घर के अंदर हुसे थे मार्पेट की जिसमें एक रख्टे की मुल्जी पड़ गई थी जहां से इन्होंने रुप्ये अभुशन वाल्य समान ले गए थे यह लोग खाना वदोश की तरह रहते हैं तंबूर लगाकर गाउं या रोट के पास रहते हैं जहां से यह तहां पर नए घटना करनी है इसके साथ ही एक अन्हेव्यक्ती ग्रफतार किया गया है इनके पास से दो तमन्चे वा चार जिंदा कार्टूस 350 बरामत किया गया है